के बेसिकली आज हम बात करे हैं इस कंडिशन को सब्साइब में कैसे अपलाई करें एक छोटा सा यहां आप एक फॉर्म दिख रहा है जो कि इने बनाया हुआ है तिल्टा पूजा फिल किया मोहन फिल किया पूजा सिंग पूजा सिंग और यहां ऑप ुमिल इडी देए मालीजेगी फूजा at the rate ipt india.com और यहां हम password को गरा डालते हैं तो यहां password डालते हैं यहां accept पे click करते हैं और यहां पे tester भी click करते हैं और ok करते हैं तो देखे सब कुछ खाली हो गया और यह data कहां चला गया data यहां पे आगे अब इसमें मुझे आग दो-तिन चीजे करनी है ठीक है सबसे पहले यह हमारा बटन से तो मैं यहां पे एक करना चाहता हो कि जब तक आग term and condition यूज ना करें तब तक यह रेटर हमारा दिखे ही नहीं समझे क्या ना हो दिखे ही नहीं तो record micro के अंदर में हम जाएंगे और पहले इसको हम select करेंगे select करने के बाद इसके अंदर होता है यहां पे sap format में जाए उसके नहीं होता है तो अधर करें तो यहां आखे अधर कर देखे इसके पूर्ट क्या जन्हें打 हुआ है मुदल तो हुआ है कि यह था दिखेंगर राउंड कॉर्णर वन दिखेंगर है तो यह बड़ा नाम हो गया है क्योंकि आब देखेंगे सकानाम को मुला को अब क्या हो गया इसका नाम है कि मैं को अब RC दूर्ण जगा हो गया एक बार और रिकॉर्डिंग करते है माइक्रो को रिकॉर्ड किये इसको सेलेक्ट किये और यहां से इसकी विजलिट्री को अटा देए ठीक है और स्टॉप करते है अब इसकी को यहां पर आते है और इसका रिकॉर्डिंग को देखते है रिकॉर् अब इसको हटा जेते हैं अब यहां पर हाँ हाइड अनहाइड करें अब इसको फॉंक्शन मणा दें यहां पर लिखते हैं फॉंक्शन एज डी और यहां पर लिखेंगे बी एजे बुलेंड कि इसको इन्वर्टर क्राम में लेते हैं और इसको हम है टेंगल और दी कर देंगे अब हम अपने उस मैक्रों वाला कंडिशन में यहां एक मैक्रों बनाते हैं इसको राइट क्लिक करते हैं और डवलापर अब यहां पर दिक्कत आगे जब इसको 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 राइट क्लिक क्लिक होगा एक मैक्रों बनाना बढ़ेगा शाग्या शाग्यां सब्जेक्ट एजडी एजडी हम राइक रोपन करकर कर दें और यहां पर सिंपल लिखेंगे कि एव कि जो आपको दिख रहा है ना है आपका बी नाइंटीन रेंज बी बी नाइंटीन दॉट वैल्यू इज इक्वल तू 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 दैन क्या हो जाए कि हमारा एजडी जो फंक्शन है यहां देखे है हम एए एक्वल तू एजडी एजडी के अंदर में हम क्या दे जाते हैं पे फिर्ट जाते है फिर्ट जाते है फॉब यहां पर हैल्सअ यह अंदर में आध्या क्या देते हैं पॉल्स सथा यह हैं आप आप योज। अब इस जडी को इस पहा स्था इंडी कर देता हुए इस्पे राइट क्लिक किया अस्द्र गाराँ और आपलाई है ना है मैं अब इस पर क्लिक करते अ को यहां पर है ड्रीज करकल दिया में इस डे कि इसका माइन टयाना ऐसे यहां पर हिए नाम का माइन होगा ड्री है अब अब और शो कर देता हूं एक नाम के दो मैक्रों नहीं हो चकता न है अब यहां भी करते हैं है अब आइटिंग वर्क करना चाहिए अब इसके साइड मैक्रों दुबारा से करना परेगा करने के जरूती ही नहीं है अब देखें यहां पर देना है मुझे एमेस सो कि इस तरह से अड करेंगे तो नहीं लेगा था न तो यहां मैं करता हूं ऐसे वेरी एंड यहां पे लिखता हूं दी ठीक है और यहां पापा साथ हूं मुडूल 1 में यहां पे mso true यहां पे mso false अब देखते हैं के लिख कर देख सब्सक्राइब कर सकते हैं तो अब इसकी कोडिंग कर नहीं है और मैंने क्या रिकॉर्ड करके इसकी कोडिंग ले ली नाम थरा बड़ा था तो इस पे सेलेट करके हम दोनों जगह आर्सी यहां भी आर्सी देदी है वहां भी आर्सी डेदी है शॉट नेम कर दिया हलाकि आप नहीं भी किजिए तो चलेगा ठीक है अब यहां पर मैंने एक फंक्शन मनाया क्या बनाया फंक अब फॉर्मुला है बोला कि SD और बी एक वरियेंट क्योंकि MSO टूवाल्स में बुलें में चलेगा नहीं और हमें स्ट्रिंग करेंगे तो डिक्कत हो जाएगा तो हम वरियेंट कर दिया है कि जैसा हो तो ऐसा ले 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 सिस्क्राइब कर लें और यहां पर इस बी को दे द अब यहां पर हुआ कि हमने प्रगाया फंक्शन यहां पर फंक्शन की एक वल्टू एससे ले लिया कि SD MSO टूव और SD MSO पॉस को एज़डी फॉर्मुला है और MSO को क्या किया इसने यहां बी को दे दिया बी का गरिया उसको टू कर दिया और फॉस कर दिया क्लियर है तो यहां से क्या हुआ कि बाइया जब तक आप यहां पर इसको क्लिक नहीं किजिएगा टामिन कंडीशन वह तक तक रिश्टर आएगा ही नहीं कि लिए सांप कोई दिक्षर इसमें आपने किसको फंक्शन निंग फंक्शन यहां अप्लाई किया नहीं देखिए कि मैंने आपर का किया फंक्शन बना था फंक्शन ठीक है न और फंक्शन मैंने देदिया कि ए एजे लॉंग अब मुझे फंक्शन के नाम देना होगा फंक्शन यहां वे मैं इसस कर दें राइट और यहां में करता हूँ कि SS equal to A plus 100 कर दिया ना सब अब किसी micro के अंदर में अगर subject ले यहाँ पे किसी micro के अंदर मुझे 100 जोड़ना है A के बैलो के उपर तो मैंने बोला कि यहाँ पे A भी ले दो B equal to SS और इसके अंदर में क्या कर दिया 50 कर दिया तो result क्या आएगा MSG box के अंदर में हम result B को करें तो क्या result आएगा सर् result क्या आएगा तो result आएगा 150 क्यों क्योंकि A function में हमने यहाँ पे पूला A as long A की value यहाँ पे SS जो है फंक्शन ने में इस function प्प्लाई किया 50 जो है A पे लोड हो गया अब ऐसे use क्यों करते है एक ही function को अगर ऐसा नहीं होता तो माली जो मुझे 5-4 बार जोड़ना है तो मुझे क्या करना पड़ता कि हमेशा मुझे जो 100 जो हमने लिया हुआ है जो 50 डालते हैं हर बार मुझे अलग अलग तरीके से लिखना पड़े वो calculation हर बार करना पड़ेगा मुझे एक वल टू एक पॉलास अंडरेड अब उपर दिना पड़ता कि एक कंडीशन मुझे करना पड़ता है अब मुझे फिर 60 जोड़ना है तो अगेन इस लाइन फिर दुवारा लिखना पड़ता है तो function apply कर दिते क्या हुआ कि मुझे आप कई लाइन की कोडिंग को एक लाइन में करता है समझें पूरा नाल दीजिए लेकि प्रॉब्लम में है कि अभी एक लाइन है इसलिए लेकि कलके डेट में अगर दूसरे मायक्रों में यहां आगर 57 लाइन होगा तो यहां आपको यहां भी 57 लाइन यहां भी 57 लिखना पड़ जाए कि अब मुझे इसको इतना बड़ा लाइन को यहां लिखने के जरूत नहीं है आटोमेटिक ले लिए इसको आप पूरे को लिजिए और यहां डाल दीजिए और यहां पर कर दीजिए हो गया है समझे है हुँ हम नहीं सीविसी वख्षी सिविसी वख्षी है हाँ हमने फॉर्मूला क्रियेट किया इसी पर चलेगा सिर्फ आगे बढ़े अब कोश्चन है कि मैंने पहले से लिख रही है यह कोड़ आपको दिख रहा है हमने कोड़ पहले स्लीव रखता है अब प्रॉब्लम में है कि अगर कोई भी सम्मीट वगब में रच्टर पर क्लिक करें चेक करें कि कि किसी भी कोई भी जो सेट है और खाली नहीं होना चाहिए पर भी सम्मघ़ इसका हम इसका नाम देता हो एनिम ऑस्ट ने वह फासुर्ट कर देता हो फास्ट नेम यहां बगाज़तें लास्ट नेम होंगें इमेल आईडी है यहां पर इमेल देते हैं पासपर्ड में पी डवल एस पी डवल एस पी डवल एस और जो आपका कंपर्म पासपर्ड है तो हम देंगे सी डवल एस ठीक है तो अब यह चारो जो है पांचो जो है ब्लैंक नहीं होना चाहिए अब ब्लैंक हो तो एक क्याद एक पॉप अप दे और आगे का जो कोडिंग है और वर्क ना कर देंगे तो इसके लिए यहां पर दिखना है यहीं पर आएदिया एक्टी वर्क पर देटा है तो यहां पर लिखेंगे कि एफ दी इफ दी डॉट रेंज और इस रेंज में हमने क्या किया लिखा एफ यह नहीं एफ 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 इस इकोल टू जीरो और दी डॉट डॉट रेंज एफ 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 डॉट टू जीरो अब इस तरह से लिखने में दिक्कत हो रही है अब यहां पर चार है तो मुझे यहां पर एक और और लगाना और दी डॉट रेंज एक्वल टू इसके जगाँ पर हम यहां पर कर देते हैं यह सेट फॉर्म है यहां यहां लिखते हैं लिखते हैं लिखते हैं फस्नेम फन इक्वल टू एफ डॉट रेंज यहां पर लिखते हैं दी अब सरी यह एफ रेंगा ना फन दॉट रेंगा ना सीके लिखता है लिखते हैं घ्थ يटा लिखते हैं आफ रेंगा विखते हैं dot range assign कर देता हूं न, सही रहेगा, cm dot value, then v a double s pass equal to f dot range v a double s pass dot value or c p a w s pass equal to f dot range c p a w pass dot ठीक है, अब यहां पर यह हो गया, जैसे workbook अच्छा मैंने यहां गलस लगा दी है, यहां नहीं लगा, यह तो दूसरे file बला है, अ do, यहां लूसरे a यहां पर बहुता है, कि भूर्या जाठ आ लेज़्ियें इसको मैंने अउनुसरे, यहां बला, यहां पर एक और कर लिजे कि दिम एफ एज़े वर्क शीट ठीक है तो सेट कर दिया कि एक्टिव वर्क वुक डॉट एक्टिव शीट डॉट फॉर्म वाले सीट का है एज़ आप अब आगे जो यहां आपने सीट का और यहां इसके जगह पर आप सीजह लिख सकते हैं फास्ट ले जा लास्ट नेव लास्ट नेम और लास्ट नेम इंडा इमेल और यहां पर पास ठीक है यह बी नाइंटीन जो है वो तो पुस्रा है ओके अब यहां पर कंडीशन देना है कि इफ एफ एन इज नॉट इक्वल टू इक्वल टू इक्वल टू जीरो इक्वल टू जीरो और ln इक्वल टू जीरो और em इक्वल टू जीरो और pa double a pass इक्वल टू जीरो और c pa double a pass इक्वल टू जीरो यहां तेक्व मैसेश हो msg box जीरो टू आल टू इक्वल टू अ इधे टू यहां पहो जाएगा इंड शवथ एकजिट साव मैंने खतम करता है आगे आगे का चीज रहा और पूरसिज ही नहीं हो ठीक है एक बद करके देखते हैं इसके में दो-दो मैं को सहीने का मारा है इसकी जुरुत नहीं है राइट क्लिक किया और इसके असाइन मैंक्रो आगे बढ़ेगा ही नहीं है असाब दिन की गत्मों का तो आगे बढ़ेगा ठीक है सर एक चीज और भी था यह जो रेंज वाला जो हमने रिज्वल है इसको यहां भी डालना होगा इक्वल टू एम एस सो वाल्स तो कि सर यहां पर जब ब्लैंक हो जाता था यहां पर था यहां यह करूं जाने के बाद हर जाता है इसलिए इसको जरूरी है करना है कि समझ में आ गया यह वाली को तो हम नीचे के इंटी तभी करेंगे जब पूरी के पूरी फिल होगा टीक है तो जैसे मैं यहां पर पूजा लिख दिया यहां पर सिंग लिख दूँ और यहां पर हम पी लिख दिया को यह समझे दिया आपर पास्वर्ट्स प्रश्वर्ट अब मैं इसको यहां पर अंजेक था अब चेक किया एंड सम्मिट पर क्लिक किया तो इसने चेक किया कि सब जीरो नहीं है तो इसमें से एक भी अगर जीरो हो गया इसलिए मैंने और लगाया यहां पर मैंने एक जीरो लगाया इसका मुसलब है कि वर्क नहीं करेगा कोई भी एक होने पर वर्क नहीं करेगा अब मुझे यहां पर क्या करना है कि इफ कि पास इस इक्वल टू सी पास बैर क्या सो मैंसेज हो एम इस जी बॉक्स यहां पर बोले कि यूर पास्वर्ड एंड कन्फर्म पास्वर्ड नॉट ना ठीक है और यहां पर कर देंगे एक्जिट एक्जिट सब जरूरी है परना फिर चलेगा इस लेगा ठीक है में एक्जिट सब भी एंड तो अगल पास्वर्ड यह दोनों नहीं मैच किया तो यहां पर गड़ोगा यहां पर पूजा यहां पर सिंग और यहां पर यहां पर इमेर आपर यहां पर यहां पर सब्सक्राइब दिखा देगा यहां पर दिखा देगा यह और पास पर नॉट मैंट और यहां पर आगे नहीं बढ़ेगा अब मुझे देखना है कि मेरा इमेल आइडी सही से वर्क होना चाहिए अब इमेल आइडी सही कैसे होगा है कि मैं होना चाहिए ऐसे केशचे का मैं विए आगे वायोता है इंडेर ना कहिंऐ किसी करें कैसे में ऐसे केसे में प्यासी हमलला होता है इंस ट्या मैंने यह लिखा पास C equal to in str और in str के अंदर में हमने बोला कि एक से start करो और हमने बोला कि add the rate किसमें दुनना है किसमें दुनना है तो हमें दुनना है एम में इन इसे पहले नहीं सी के बाद डॉट चाहिए पहले नहीं सी के बाद डॉट चाहिए तो यहां पर यहां पर मुझे डॉट लेना है और सी के बाद यह तो वन दी है मतलग कि start 1 से करना है तो यहां पर वो लोगां start 1 से नहीं करना है वह start c plus 1 से करना है c के आगे से करना है ठीक है अब condition देते हैं कि if c is c is equal to 0 or d is equal to 0 that or लगा मतल देन यहां पर message हो msg box लिखें कि please enter correct email कि यहां पर फाइंड का यह formula लगा सकते हैं और यहां पर exit sub देना जोड़ी यह बनना कोई फैदा ही नहीं होगा इसको लागने का exit sub अब अगर डीडी और यहां भी डीडी कर रहता हो तो password स्थे मोगें अगर इसमें मैं डाल दिया इएम अधिरेट अधिरेट अब मैं डॉट कॉम नहीं डाला है ठीक है तो इसमें डॉट कॉम डाल देता हूं तो क्या होगा लिटा से कल गया समझें अगर आप इसका condition का यूज समझ में आया कि हम कैसे रियल ताइम यूज करते अब इस तरह के वी वी फॉर्म हमने बनाया जिससे डेटा इंट्री हो सके डेटा इंट्री माल दीजिए कि कोई भी एक डेटा इंट्री अब इससे माल दीजिए आप एकाउंट में आप पूरा पूरा दो चीजिए हो ली या तो आप एक नया एक्सल दूसे इंट्री करवाओगे आपका जो पहले से जो सालों सालों का डेटा है उसको तो देदोगे तिक्कत जाए तो सब्सक्ता है कि पहले के वाउचर पहले खर्चिम को छेरचाल कर देओ मैं जाता हूं कि अब मेरा मेरा डेटा कर रहा है छो क्या युथ मतर्यक देख सकें आप ने लिखता ना पो यह से बस्ते देटा इंट्री करते हैं तो इसा हो ते इसा इंट्री ना हो ऐसा हो ते नहीं हो तो यह विलिडिशन लानें लिए इस कंडिशनी जो जो कि आप यहां देख पारें ठीक है और एक ऐसे होता है तो मैंने प्रहाई गी था आपको बस आपको सिंपल फॉर्म पर बढ़ाया था यह स्टाइलिस फॉर्म है यह अंदर है ठीक है यह फाइल में भेज रहा हूं आप मुझे आप यहां पर एक चीज करें कि एक चीज करन बtesक दॉलिकेट होना उंसी हौनी जाई गंढ़र मैंच ऑन ओड़र है डेक यह स्ब्सक्राव कहें हों कि आपको बेज जेता हूं दिए, दिए, दो दो माद में दोड़िए. दो के अधे दो दो इंदिए.